आज हम घिया से बहुत ही चटपटा और बहुत ही मज़े का नाश्ता बनाएंगे। ये नाश्ता सभी को पसंद आने वाला है। तो चलिए फिर देर न करते हुए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा। तो हम यहाँ पे घिया लेंगे। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता जो जितना हम नाश्ते को बनाना है उतना ही हम घिए का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको क्वांटिटी में ज़्यादा बनानी है तो आप यहाँ पे ज़्यादा घिए का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको हमें पतले वाले छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना है, थोड़े से इसके लच्छे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है, मतलब कि थोड़े से मोटे मोटे लच्छे इसके निकले। इस तरीके से इसको हमें ग्रेट कर लेना है। पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे तो घिया तो काफ़ी सॉफ्ट होता है, मुलायम होता है। तो ये जो होता है तो छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे तो फिर हमारा नाश्ता जो है बढ़िया से नहीं बन पाएगा। बस इस घिया के किनारे किनारे का जो पोर्शन होता है उसी को हमें ग्रेट करना है। बीज का जो भाग होता है बीज वाला उसे हमें अलग कर देना है। उसके बाद हमें इसमें पानी डाल के और अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद इसका जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो सारा हमें ख़त्म कर देना है। मतलब कि घिया को मुट्ठी में लेके और इसको प्रेस करके जो भी इसमें पानी है वो सारे पानी को हम अलग कर लेंगे और उसके बाद इसे एक बड़े से बाउल में या बर्तन में निकाल लेंगे। उसके बाद इसमें डालना है हमें प्याज। तो एक प्याज को हमने छील कर और छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। यहाँ पे दो हरी मिर्ची का हम इस्तेमाल करेंगे। अगर कम तीखा खाना चाहते हैं तो हरी मिर्ची स्किप कर सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। आधी चम्मच हम एक चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड करेंगे, आधी चम्मच हम गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच अजवाइन को हाथों पे लेके क्रश करके इसमें ऐड कर देना है। इससे जो है फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और इसमें हम हल्दी पाउडर ना ऐड करके थोड़ी सी बस एक पिंच हम इसमें फूड कलर ऐड कर देंगे। उसके बाद हमें दो बड़े चम्मच चावल का आटा ऐड करना है और एक चम्मच हमें सूजी ऐड करना है। इसमें ज़्यादा हमें चावल के आटे को और सूजी को ऐड नहीं करना है। बस जिस चम्मच से हम मिला रहे हैं उससे हमने दो से तीन चम्मच चावल का आटे को यूज किया है और इसी से एक चम्मच हमने एक चम्मच के लगभग करीब हमने सूजी को ऐड किया है। सूजी और चावल के आटे ऐड करने से ये होगा कि हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया है जो बन के तैयार होगा। तो इसमें पानी ऐड करना है तो बस हम चम्मच पे ले लेके तब इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच हमने पहले ऐड किया ये और दूसरा चम्मच हम इसमें अब लगा रहे हैं।
अगर दो चम्मच में हो जाएगा तो हम और ज़्यादा पानी इसमें नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो एक चम्मच हम पानी इसमें और ऐड कर देंगे। और सबसे पहले इसको अच्छे से मिला ले रहे हैं और मिलाकर, क्योंकि हमने नमक और मसाले वगैरह इसमें ऐड किए हैं तो ये थोड़ा सा मॉइस्चर जो है वो रिलीज करता है, तो इसके लिए हमें छोड़ देना है पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। और देखिए यहाँ पे दस मिनट के बाद हमारा बैटर जो है बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको हमें मुट्ठी में दबाएंगे तो ये देखिए कैसे मुट्ठी में दब जा रहा है। तो थोड़ी सी पोर्शन लेंगे और देखिए कैसे हम इसका शेप दे रहे हैं, वैसे ही आप लोग शेप इसके बना लीजिएगा। अगर आप दूसरा शेप देना चाहते हैं तो दूसरे शेप में भी आप इसको बना सकते हैं इस नाश्ते को। यहाँ पे हमारा नाश्ता जो है, सभी नाश्ता हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हमें इसको फ्राई करना है, तो गैस चूल्हे पे फ्राई पैन रख के एक चम्मच हमें इसमें तेल ऐड कर देना है। हम यहाँ पे सेलो फ्राई कर रहे हैं, आप लोग चाहो तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन सेलो फ्राई में ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस नाश्ते को हमें इसमें ऐड करते जाना है और नाश्ते को हमें पहले ही बना के रख लेना है, नहीं तो डालते टाइम ना काफ़ी टाइम लग जाता है इसको सेट करने में। तो इस वजह से हमें प्लेट में पहले ही बना के इस नाश्ते को रख लेना है। और इस नाश्ते को जितना एक बार में आएगा उतना हम नाश्ते को इसमें ऐड कर देंगे और एक तरफ होने के बाद ही हमें इसको दूसरी तरफ से पलटना है, नहीं तो हमारा नाश्ता जो है ना वो टूटने लग जाएंगी। तो इस वजह से एक तरफ से देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ चुका है। अब हमें इसको पलट देना है। तो दूसरी तरफ भी पलट के हमें इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है, अच्छा सा जैसे ऊपर कलर आया है वैसे जब पलट के हम फ्राई करेंगे तो उसी तरीके का जब कलर आ जाएगा तब हम इस नाश्ते को निकाल लेंगे। तो दोनों तरफ देखिए कितना सुंदर सा कलर आ चुका है। अब हमें इस नाश्ते को प्लेट में निकाल के और सर्व कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता जो है रेडी हो चुका है। हम इसे धनिया की चटनी या चाय के साथ ले सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।